Hi guys, welcome back to FinLife. आज हम बात करने वाले हैं एक कंपनी के बारे में जिसने MULTIFOLD RETURNS ऑलरेडी दे दिए हैं। हाँ जी, हम बात करने वाले हैं VODAFONE IDEA LIMITED के बारे में, जिसके अभी करंट लॉसेस लगभग एक लाख करोड़ के ऊपर के हैं और अभी भी ये कंसर्न हमको है कि ये स्टॉक क्या बढ़ेगा क्या नहीं बढ़ेगा, क्योंकि काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो कंपनी में फंसी हुई हैं। कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी और ये सब तो बिल्कुल भी नहीं है और काफ़ी सालों से नहीं आ पाई हैं। और अगर हम देखें तो कंपनी का जो टर्नओवर है वो आपका इंटैक्ट है लगभग पैंतालीस हज़ार करोड़ के आसपास सालाना का। तो कंपनी काम तो सही कर रही है, एरिया सेक्शन में सही है, लेकिन प्रॉफिटेबिलिटी बिल्कुल नहीं निकाल पा रही है। करंट मार्केट कैप देखें कंपनी का तो अप्रॉक्सीमेटली इसका कंपनी का मार्केट कैप आपका अट्ठाईस हज़ार करोड़ के आसपास है अभी। असेट बेस देखें तो दो लाख तीस हज़ार करोड़ के आसपास है। तो उसके हिसाब से अगर कंपनी में ओवरऑल देखते हैं और कंपनी में डेट भी भरा हुआ है, तो इस हिसाब से अगर देखें तो कंपनी की बुक वैल्यू आती है उन्नीस रुपये की और करंट रेट चल रहा है नौ रुपये। तो कंपनी में क्योंकि कंटिन्यूसली लॉसेज इंक्रीज करते जा रहे हैं और इस कंपनी को थामने की कोशिश करी जा रही है बाय वोडाफोन ग्रुप मेजरली, और इसके अलावा गूगल का भी न्यूज़ आ रही थी कि कुछ वो इन्वेस्टमेंट्स कर सकता है, और स्टॉक का रेट आपका साढ़े तीन रुपये से इंक्रीज करके लगभग बारह रुपये तक का हाई लगाया था। अभी करेक्ट करके नौ रुपये आया हुआ है। जब तीन रुपये था, चार रुपये था, उस समय भी मे-, मेरे को कंपनी पे ट्रस्ट नहीं था और मैंने इन्वेस्टमेंट नहीं किया और मैं एडवाइस भी नहीं कर रहा था क्योंकि काफ़ी वोलेटाइल स्टॉक था और कब लोअर सर्किट अपर सर्किट लगे मैं तब भी एडवाइस नहीं कर रहा था। अभी स्टॉक नौ रुपये है, अगर आपके पास शेयर्स हैं मैं तब भी ये बोलूँगा कि इससे तो बेटर है, आप मतलब इतना रिस्क लेने से बेटर है कि क्योंकि लोअर सर्किट लोअर सर्किट बार बार लग सकते हैं स्टॉक में। आप लोग चाहें तो अपनी PROFIT BOOKING कर सकते हैं अगर आपने नीचे के रेट पे खरीदा है, नहीं तो स्टॉक काउंटर से निकलना ही बेटर है। आपको कोई अगर मैसिव, बहुत मैसिव इन्वेस्टमेंट नहीं है तो आपको कोई रिटर्न नहीं मिल सकते हैं इसमें ज़्यादा। कंपनी की बात करें तो कंपनी के डायरेक्टर बलेश शर्मा हैं और चेयरमैन मिस्टर कुमार मंगलम हैं। ऑडिटर्स कंपनी के एस आर बाटली बॉय है, तो एथिकल मैनेजमेंट में आपको कोई इशू नहीं मिलेगा कंपनी में और बहुत बढ़िया है। कंपनी की operating, investing, financing, cash flows जो हैं वो भी सही नहीं है ऑब्वियसली, क्योंकि कंपनी में लॉसेस अक्यूमुलेट होते ही चले जा रहे हैं और वो एक काफ़ी दिक्कत का कंसर्न बन रहा है। सपोर्ट देखें कंपनी का, एक बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट आपका साढ़े तीन रुपये के आसपास है। करंट स्टॉक का रेट नौ रुपये चल रहा है और रेजिस्टेंस इसकी बारह पचास के आसपास है। स्टॉक काफ़ी वोलेटाइल है, बीच में लोअर सर्किट भी लगा था लेकिन कुछ टाइम बाद वो लोअर सर्किट खुल गया था। अभी अगर इंस्टीट्यूशनल और म्यूचुअल फंड होल्डिंग देखते हैं कंपनी की तो अप्रॉक्सीमेटली 17.6% अ, कंपनी का म्यूचुअल फंड होल्डिंग है, मतलब म्यूचुअल फंड्स ने अभी इतना इन्वेस्ट कर रखा है इस कंपनी के अंदर। अलग एक और चीज़ बात आ रही है कि ऐसा भी हो सकता है कि कोई इंडियन कंपनी इसको ही टेक ओवर करे या फिर ले ले। इंडियन कंपनीज में बस दो ही कंपनी आती है मेजरली, जियो या फिर भारती एयरटेल। इवेंचुअली इनमें से कोई टेक ओवर कर लेती है तो प्रॉब्लम ये आ जाएगी कि यही दो कंपनीज रहेगी और इन दोनों में भी सबसे बड़ी अब आपकी जियो हो चुकी है अपनी स्ट्रैटेजीज की वजह से, क्योंकि स्टार्टिंग में आपने देखा है कि जियो ने किस तरह पूरी मार्केट कैप्चर करी पहले नौ दस महीने के अंदर, फ्री और बहुत सब्सिडाइज रेट्स पे देकर अपने प्लान्स, और उसके बाद धीरे धीरे करके रेट बढ़ा दिया। तो ये एक ट्रेंड है ही जो चलता है रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के साथ, वो इसी तरह धीरे धीरे करके ग्रो करती है मार्केट लेकर और फिर इवेंचुअली रेट्स इंक्रीज करती है और कंपटीशन को ख़त्म करती है। ये हमेशा से हो रहा है रिलायंस के साथ, ये पहली बारी नहीं है। तो यही यूजुअली उनकी स्ट्रैटेजी रहती है, क्योंकि बहुत मैसिव इन्वेस्टमेंट के साथ आपको इकोनॉमीज ऑफ स्केल बहुत अच्छी मिल पाती हैं। तो यही चीज़ थी VODAFONE IDEA के बारे में। अगर आप इन्वेस्टेड हैं तो आप निकल सकते हैं स्टॉक में, क्योंकि स्टॉक रेजिस्टेंस फेस कर ही रहा है आपका। बारह रुपये पे तो बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, आपकी दस रुपये के आसपास भी एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस बनने लग गई है अब। So that's about it for this video. अगर आप जम्पड इन हैं तो निकलिए बाहर, और एथिकल पैरामीटर्स में कोई इशू नहीं आएगी जब तक इस कंपनी में बहुत पैसा नहीं डलेगा और इंफ्रास्ट्रक्चर चेंज नहीं हो सकता कंपनी का, तब तक आपको रिटर्न्स नहीं मिलेंगे। तो इवेंचुअली ये आपको कोई रिटर्न्स नहीं देगी, इन लेवल्स पे तो जंप इन करके बिल्कुल ही नहीं देगी, तो निकलना ही बेहतर रहेगा और दूसरे स्टॉक्स को देखा जा सकता है इस मार्केट में जो आपको अच्छे रिटर्न्स दे सकती है। इसके अलावा जैसे हमारे साथ कुछ एक्सपर्ट्स भी जुड़े थे, उनने भी बताया था कि मार्केट में करेक्शन आ सकता है, तो हमको भी लगता है मार्केट में बिल्कुल करेक्शन आ सकता है, क्योंकि कोविड का पता नहीं है कि आगे किस तरह प्लान करेगा और आगे केसेस तो बढ़े ही जा रहे हैं इंडिया में, और ऐसा हो सकता है कि सेकेंड लॉकडाउन फिर से इंडिया में लगे अप्रॉक्सीमेटली अगस्त एंड के आसपास या फिर अगस्त मिड के आसपास, क्योंकि फिर उस समय मार्ग हालत काफ़ी ख़राब हो जाएगी। अगर वैक्सीन नहीं बनी तो एक और लॉकडाउन लगाने लगाने की संभावना बन सकती है। और यही बताना चाहता हूँ, तो काफ़ी कॉशियस रहिए अपने पैसे के साथ अभी जो इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हैं, और रिटर्न्स को ध्यान में रखिए। बल्कि अगर आप बाहर भी निकल जाएं मार्केट से तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी उसके अंदर अपने, क्योंकि अभी स्टॉक्स रिकवर्ड हैं, आज भी मार्केट भरी हुई है, लगभग दस हज़ार एक सौ के ऊपर है। तो इस समय आप अगर प्रॉफिट बुकिंग भी कर लेंगे, अगर जो आपने स्टॉक्स नीचे खरीदे होंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं है। और कुछ समय के बाद जब मार्केट बिल्कुल आपको ऐसा लग रहा है कि बहुत अच्छा सपोर्ट ले लेती है जो नौ हज़ार के लेवल्स पे है, फिर आप जंप इन कर सकते हैं। So that's about it for the video. Signing off, Siddhant Goyal from FinLife. Happy investing. और लास्टली एक बात बताना चाहूँगा मैं कि अगर अभी तक आपने हमारे Udemy के कोर्सेज नहीं देखे हैं जो आपको बताते हैं कि इन्वेस्टमेंट साइकोलॉजी क्या होनी चाहिए, किस तरह इन्वेस्ट करना है, ट्रेड्स कैसे लेनी है, चार्ट्स कैसे देखने हैं, टेक्निकल एनालिसिस कैसे करना है, तो वो बिल्कुल देख लीजिए। और इसी के साथ ही टेलीग्राम का ग्रुप है हमारा जिसमें हम लोग टिप्स और एडवाइजरीज देते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट एकदम, जो आप समझ सकते हैं और उसके हिसाब से भी कुछ ट्रेड्स ले सकते हैं या फिर अपने कोई सजेशन, डाउट्स एजुकेशनल पर्पज के लिए पूछ सकते हैं। तो अगर ऐसा करेंगे तो आपकी नॉलेज भी इंक्रीज करेगी और हमको भी मौका मिलेगा आपको सर्व करने का। सो, यही बताना चाहता था।